नमस्कार, आदाब। मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम एक ऐसे मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो एसिडिटी और गैस को ख़त्म करने के लिए डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। उस मेडिसिन का नाम है Pantoprazole. ये एक proton pump inhibotor है। हम सभी जानते हैं कि जब भी हम कुछ खाते हैं तो हमारे stomach में एसिड का सिक्रीशन बढ़ जाता है, तो ये Pantoprazole मेडिसिन एसिड secretion को रोक देती है, जिससे हमारी प्रॉब्लम कुछ देर के लिए ख़त्म हो जाती है। ये दवा 24 घंटे तक काम करती है, यानी 24 घंटे तक एसिड के secretion को कम कर देती है। Pantoprazole एक जेनरिक नेम या साल्ट नेम है। ये मेडिकल स्टोर पर कुछ ब्रांड नेम से मिलती है, जैसे पैंटप 40, पैन 40, पैंटोसिड, पीहू एट्सेट्रा। साथ में हम जान लेते हैं इस मेडिसिन का यूज कब कब किया जाता है। ये हमारे stomach में एसिड के secretion को कम कर देता है, यानी एसिड के secretion ज़्यादा होने के कारण जितने भी बीमारियां हैं उनको कंट्रोल और ट्रीटमेंट के लिए इस मेडिसिन का यूज और दवाइयों के साथ किया जाता है, जैसे हार्ट बर्न यानी सीने में जलन, GERD यानी गैस्ट्रोओसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, यह भी एक पेट की बीमारी है जिसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारे खाने के नली में यानी ओसोफेगस में आ जाता है, तो इसके ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावे पेप्टिक अल्सर या डिओडिनल अल्सर जिसमें पेट में छाले हो जाते हैं, तो इस कंडीशन में भी इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, तो यह तीन डोज में अवेलेबल होती है, 20 मिलीग्राम, 40 मिलीग्राम और 80 मिलीग्राम। सामान्यतः 40 mg की डोज एडल्ट में यूज़ किया जाता है तथा इसे दिन में एक बार ही लेने की सलाह दी जाती है। इसकी डोज आपके बीमारी और कंडीशन पर निर्भर करता है, जो कि आपके डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया जाता है। Pantoprazole को खाली पेट लेने की सलाह दी जाती है। इस मेडिसिन के कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे हेडेक यानी सिर दर्द, stomach पेन यानी पेट दर्द, इसके अलावे नोजिया या वोमिटिंग भी हो सकती है। अगर इसे कोई लंबे समय तक लेता है तो जॉइंट पेन भी हो सकता है। ये थी जानकारी Pantoprazole के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे।